फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? तो फ्रेंड्स देखिए, इस प्रोसेस को करने के लिए आपको सिंपली कोई भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना है और ब्राउजर ओपन करके आपको सिंपली टाइप करना है एस एस यू पी और इस वेबसाइट का Direct Link मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो टाइप करते ही फ्रेंड्स इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा। जो फर्स्ट वाला लिंक आएगा तो इस लिंक पे ही आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा चेक आधार वैलिडिटी, तो इसी ऑप्शन में ही आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको इधर आधार नंबर एंटर करना है, कैप्चा एंटर करना है, फिर आपको प्रोसीड का ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप देख सकते हो कि आपका आधार कार्ड एक्टिव है या नहीं। तो फ्रेंड्स देख सकते हो ये जो आधार कार्ड है ये एक्टिव है और कौन सा एज बैंड है वो भी आप देख सकते हो ट्वेंटी टू थर्टी। फिर जेंडर क्या है, स्टेट क्या है और मोबाइल नंबर जो मेन इंपॉर्टेंट है यही है, आपका कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है आधार कार्ड के साथ ये आपको चेक कर लेना है और आधार कार्ड एक्टिव है या नहीं वो भी आपको देख लेना है। हो गया। फिर आपको जाना है गो टू डैशबोर्ड। तो इसमें आपको ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, तो लॉगिन का ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करते ही फ्रेंड्स इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा। इसमें आपका आधार नंबर एंटर कर दीजिए, कैप्चा एंटर कर दीजिए, फिर सेंड ओटीपी कर दीजिए। फिर आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा जो हम लोगों ने पहले ही चेक कर लिया है, उसी नंबर पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को इधर एंटर कर दीजिए। एंटर करके फिर आपको लॉगिन कर लेना है। तो लॉगिन करते ही फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इधर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हो authentication history, और नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा। इस नीचे वाला ऑप्शन में आपको नहीं जाना है, आधार अपडेट हिस्ट्री पे आपको नहीं जाना है, authentication history इस ऑप्शन में ही जाना है। तो authentication history इस ऑप्शन में आप क्लिक कर दीजिए। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो इसमें आपको कुछ डिटेल्स सेलेक्ट कर लेना है, फिर जाके आपका जो आपका कुछ फ्रॉड हुआ या नहीं वो आप देख सकते हो और कितना आपका ऑथेंटिकेशन हुआ है, कहाँ हुआ है, सब कुछ आप जान सकते हो। तो फ्रेंड्स देखिए इसमें एक ऑप्शन दिया गया है सिलेक्ट मॉडलिटी। तो मॉडलिटी आपको सिलेक्ट कर लेना है कि कौन सा तरीके से आप चेक करके देखना चाहते हो। ओनली आप बायोमेट्रिक से देखना चाहते हो या ओटीपी से देखना चाहते हो या बायोमेट्रिक प्लस ओटीपी, तो कौन सा ऑप्शन से आपको चेक करना है उसका ही रिलेटेड ये है मॉडलिटी। तो इसमें आपको ऑल सेलेक्ट कर लेना है ताकि जितना भी कैटेगरी है सभी का अब डिटेल्स आपको शो हो जाए और आप देख सकते हो। फिर आपको डेट सेलेक्ट कर लेना है कि कितना तारीख से कितना तारीख तक आपको देखना है। तो फ्रेंड्स देखिए ये आप मैक्सिमम लास्ट सिक्स मंथ का ही देख सकते हो, सिक्स मंथ के ऊपर आप नहीं देख सकते हो। तो आपको सिक्स मंथ में एक बार तो चेक करके जरूर देखना है, ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है ताकि आप सिक्स मंथ में एक बार चेक करके देखो हाँ कि कुछ फ्रॉड वगैरह हुआ या कुछ प्रॉब्लम हुआ या कहा मतलब ऑथेंटिकेशन हो रहा है, तो आप देख लो, फिर जाके आप सिक्स मंथ में देखना ताकि आपका आधार कार्ड से कोई भी फ्रॉड वगैरह ना हो। तो मैं इधर डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ सिक्स मंथ का। तो फ्रेंड्स इसमें आपको पहले स्टार्ट डेट सेलेक्ट करना है कि कब से आपको देखना है, फिर आपको एंड डेट यानी कब तक आपको देखना है। तो डेट सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको फेच authentication history इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है।
तो इस ऑप्शन में क्लिक करते ही फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा और सब कुछ डेटा इधर शो हो जाएगा। आप देख सकते हो ओटीपी वाला भी शो होगा, बायोमेट्रिक्स वाला भी शो होगा और डेमोग्राफिक वाला भी शो होगा। और कहा कितना है वो आप भी देख सकते हो। ओटीपी वाला है 82.5%, फिर बायोमेट्रिक है 10% और एक है डेमोग्राफिक वाला है 7.5%। तो नीचे हम लोग थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद देखिए इसमें बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है, जैसे कि देखिए मेरा डेट भी देख सकते हो, फिर मॉडलिटी कौन सा है, ओटीपी वाला है, स्टेटस क्या है, सक्सेस हुआ है या फेल हुआ है वो आप देख सकते हो। फिर आप देख सकते हो कौन सा एजेंट के द्वारा किया गया है। देखिए इसमें नेशनल हेल्थ एजेंसी, यानी मैंने आयुष्मान कार्ड डाउनलोड किया था उस टाइम मैंने ओटीपी दिया था, उसका ही मतलब ये शो हो रहा है। तो इस तरीके से बहुत सारा शो होगा, आप देख सकते हो नेशनल हेल्थ एजेंसी वाला, फिर आप देख सकते हो इसमें department of electronics and information technology government of Haryana वाला भी है, यूआईडीआई का ऑनलाइन सर्विस ये भी है। तो ये सब आप देख सकते हो। और आपको इसमें पेज बहुत सारा मिलेगा, तो वन बाय वन पेज सभी में देखना है ताकि आपको पता लगे कि कौन सा ऑर्गेनाइजेशन से या कौन सा एजेंट से आपका ओटीपी या बायोमेट्रिक्स या आइरिस लिया गया है। कोई भी फ्रॉड वगैरह आपको दिखेगा जो अननोन कंपनी या एजेंट है जिसका ऑथेंटिकेशन किया गया है, तो आपको देख के पता लग जाएगा। तो वन बाय वन सभी पेज का ही आप देख लीजिए। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। फिर मिलेंगे और एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.